हाल ही में दिल्लिस्तित डॉक्टर करनी सिंग शूटिंग रेंज में गन शूटिंग विश्व चैंपिंशिप के ट्राइल में जिला रोहतक के गाउं समाईला की बेटी पायल का चैन हुआ है ट्राइल में देश्वर से लगभग 1500 गन शूटिंग के खिलाडियों ने भाग लिया था जिसमें साल भर पहले ही खेलने शुरू करने वाली पायल का चैंपिंशिप के लिए चैन होना बड़ी उपलब्धी माना जा रहा है इसके बाद पायल उसके कोच योगेश नर्वाल पिता कुल्दीब खत्री काफी उत्साहित हैं बच्पन से ही गन शूटिंग खेल में रूची रखने वाली पायल का सपना ओलम्पिक में मैडल जीतने का है सपोर्ट तो सभी करते हैं किसी को अपने परिवार में से कोई भारत को रिप्रेजेंट करने जाएगा बाहर तो सब कोई खुशी होती है पर मेरी पुरी फाम्ली मेरे ममी पापा और मेरे भाई-बेन मेरा भाई भी शूटिंग करता है लकश है और मेरे कोच सब बहुत खश है अच्छा आपने स्चूटिंग करना चाहिए जिसमें हमारा महा लगता हूं जिसमें खुशी हिए हो ती Easman फुशी अ सकती हूँ मेरा इसे करियर बन सकता है और मैं काफी confident feel करती हूँ shooting करने के time पर तो मुझे लगा यही best option है सर हर एक sports person का सपना होता है वो olympic में represent करें अपने भारत को मेरा भी यही सपना है कि मैं आगे जाओं तरक्की करूँ अपने coach का अपने parents का पायल ने अपने बड़े भाई लक्षे खत्री जो shooting के राष्ट्रिय खिलारी है उनको देख कर सीखने के बाद केवल साल भर में ही शिखर को छू लिया रहतक स्थित gun and gut shooting academy के संचालक और पायल के coach योगेश नर्वाल का कहना है कि पायल काफी होनहार खिलाडी है और वो बहुत आगे तक जाएगी अभी अभी पायल एक लड़की हमारे पास यहां पर जो लगबग साल बर पहले हमारे पास अंदर तो बड़ा ही गर्व मैसूस हो रहा है कि यहां के बच्चे इंटरनेशनल लेवल पर भारत का नाम रोशन करने के लिए तयार हो जोगे आपको बता दें कि यह प्रतियोंगी ताब 12-18 अक्तुबर तक काईरो एजिप्ट में खेली जाएगी पायल विश्व चैंपियंशिप के गंशूटिंग के तीन इवेंट जो की 25 मीटर रैपिड फायर 25 मीटर स्टैंडर्ड पिस्टल मिक्स और 25 मीटर स्टैंडर्ड पिस्टल सिंगल में खेलेगी पायल का एक मात्र लक्षी अलांपिक खेल कर वहां से मैडल जीतना है रहत तक सदिनेश कौश एक सत्य खबर